असलाम अलेकुम स्टोरेंट और वेलकुम तू लेक्चर नूमबर टैन तुड़े वी अगर हम लोग प्रिवियस लेक्चर की बात करते हैं तो प्रिवियस लेक्चर में हम लोगों ने इसके लर्निंग और आउटकम्स के उपर डिस्कस किया था कि इस चैप्टर को पढ़ने के बाद कौन कौन से आउटकम्स है उसके घुप के स्टोरेंट के लिए उसके बाद हम लोगोंने इसकी प्रिवी इडिंगं के उपर फोकclipse किया था कि इसके प्री रेडिंग्स जो है मतलब कि लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले त्रांसलेशन को स्टार्ट करने से पहले वह कौन-कौन सी चीजें हैं जिसके बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए वह हम लोगों ने डिस्क्रिस कर लिया हुआ है तो नौ तोड़ेशन को स्टार्ट करेंगे पाराग्राफ नंबर वन के अगर हम पाराग्राफ नंबर वन में जो देखते हैं डिफिकल्ट वर्स तो उसमें पहला हमें जो दिया हुआ है हो है define डिफाइन का मतलब है describe करना किसी भी चीज़ को specify करना अगर हम उड्डो में इसका माइनी देखें तो इसका उड्डो में माइनी बनता है तारीफ करना उसके बाद हमारे पास next word है disrupt इसके लिए हम लोग जो synonym है वो करेंगे disarrange और unsettle यानि कि किसी भी चीज को आप मुंतशिर कर दें या विखेर दें उसको unsettle कर दें यह सारज इसमें आएगा उसके बाद third हमारे पास जो word है वो है functioning functioning का अगर आप synonym देखते हैं तो practical working को कहते हैं अगर आप उर्दू में इसके लिए किसे लफज का इसमाल करना चाहते है तो उसमें कार्गजारी आ जाता है यानि किसी भी काम कॉमली तोर पर जो है न सर अन्जाम देना उसकी मर्श करना practical working आएगा इसके पात fourth हमारे पास word है unchecked unchecked यानि कि कि बगार रोक थाम के कोई भी जो है चीज होगी वो unchecked होगी not controlled or restrained these are the difficult word meanings of this paragraph now next let's have a look at the transition of paragraph number one okay the first paragraph is noise pollution is defined noise pollution की अगर हम तरेश करते हैं तो any form of noise shore की कोई भी ऐसी सूरत that disrupts जो खराब कर देती है या हम लोगों ने इसका जो meaning पर था मुन्चिर कर देना था लेकिन यहाब और आप इसको को खराब कर देने की meaning में पर सकते हैं दा normal functioning of life आप की मामूल की जिंदगी को मामूल की जिंदगी की कार गुजारी की यह नहीं कि आप एक नॉर्मल लाइब में, एक आम जुनिक में, जो भी कॉई भी काम कर रहे होते हैं, कोई भी अम्ली मशक कर रहे होते हैं, अगर उसको खराब कर दे कोई भी शूरत, उसको हम क्या कहेंगे? noise pollution कहेंगे अगर हम इसका बामहावरा तरजमा करते हैं तो होगा शोर की यलूद्गी से मुराद आवाज की हर ऐसी सूरत है जो जिन्दगी के मामूल की कार गजारी को खराब कर देती है इस left unchecked अगर हम इसको जो है बगैर रोक थाम के ऐसे ही जाने दें रोका ना जाए इसके बहुत पूरे असरात मुरतब हो सकते हैं ओन माइंड दमाग पर और बोड़ी ऑफ हुमन और इंसानी जिसम पर अगर हम इस लाइन का बामहावरा तरजमा करते हैं तो होगा कि अगर इसे रोका ना जाए तो ये इंसानी जहन और जिसम पर शदीद असरात मुरतब कर सकती है इस इस अगर आप मामूल की जिसम फंक्शनिक बाम करें और ओर ये किस तरह खराब हो सकते हैं तो नार्मल फंक्शनिक मींस तो लिव इस काम एंड पीस यानि के यानि के मामूल की जो हमारी जिंदगी है उसको अमन और स्कून से तहना and it is disrupted by the noise pollution और ये शोर की हलूद्गी की वज़ा से क्या हो जाती है खराब हो जाती है या मुन्फिर मुन्तशिर कर हो जाती है this was the lecture number 10 इंशाला in the next lecture we will discuss about the other window questions your task is you are going to take help from the sunshine the way I told you आपने इसी तरह तमाम paragraph की transition को learn कर लेना है फर्सली आपने उनकी वोर्ट पिनोनिम्स को learn करना है और उसके साथ साथ पिर आपने उसकी transition जो है paragraph की भी learn करनी है